तो ये हमारा mobile computer यहाँ पे ओपन हो गया। सबसे पहले हम कुछ डाउटों को क्लियर करते हैं। बहुत से लोग बोलेंगे हम अपने mobile को computer में कन्वर्ट तो कर लेंगे, लेकिन इससे हमारे mobile को किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। तो मैं आपको बता दूँ, आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और सबसे बड़ा पूछा जाने वाला जो सवाल होता है वो ये होता है कि भाई हम अपने mobile को computer में कन्वर्ट तो कर, लेकिन क्या जो सॉफ्टवेयर वगैरह computer laptop में चलती है वो सारी चीज़ें इसमें चल सकती हैं, लाइक एम एस वर्ड हो गया, एम एस एक्सेल हो गया, पावर पॉइंट हो गया, या फिर कोई गेम हो गया, जी टी ए फाइव हो गया, या फिर किसी भी प्रकार का कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है या फिर किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, वो सारा कुछ प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको एम एस वर्ड डाउनलोड करना है, एक्सेल डाउनलोड करना है, या फिर किसी गेम को कैसे खेलना है। साथ ही साथ सबसे पहले हम बात करेंगे कि कैसे आपको अपने mobile को computer में डेबिट करना है। इवन उसके बाद हम बात करेंगे कि कैसे आपको अपने mobile का जो computer है ना उसका सेटअप करना है। इसमें भाई बिल्कुल फ्री है, इसमें आपको किसी भी प्रकार का कोई पैसा वगैरह नहीं लगने वाला है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कैसे आपको अपने mobile को computer में डेबिट करना है। उसके बाद हम बात करेंगे कैसे आपको इसमें सॉफ्टवेयर वगैरह डाउनलोड करना है, या फिर आप किसी गेम को खेलना चाहते हो तो वो कैसे डाउनलोड करना है। अगेन आप लोग M S Word, M S Excel को कैसे मैनिपुलेट कर पाओगे, कौन सी सेटिंग कहाँ पर होगी, वो सब कुछ भाई मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो आइए वीडियो को शुरू से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुछ सेटिंग आपको यहीं पर बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आपका स्टोर ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आपको हर एक एप्लीकेशन देखने को मिलती है। कुछ कुछ चीज़ें मैं यहाँ पर आपको शो कर देता हूँ। जैसे मान लीजिए जैसे आप स्टोर को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको कई सारी एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी, माइनक्राफ्ट वगैरह, गेमिंग वगैरह सारा कुछ देखने को मिल जाएगा। यहीं से आपको M S Word, M S Excel जो कुछ भी डाउनलोड करना वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड कैसे करना वो आगे बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको कई सारे गेम फ्री में खेलने को मिल जाएंगे, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। लेकिन अभी हम बात कर लेते हैं कि भाई हमारा जो एंड्रॉयड mobile का डाटा होता है, लाइक कोई फ़ोटो हो गई या फिर कोई वीडियो हो गई या फिर कोई मूवी वगैरह हो गई या कुछ भी डॉक्यूमेंट वगैरह, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर इस वाले computer में कहाँ पर देखने को मिलती है उसके बारे में बात कर लेते हैं। उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। तो अभी हम बात करेंगे कि एंड्रॉयड का जो डाटा होगा वो इसके अंदर कहाँ पर शो होगा। सबसे पहले हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको एक और तरीका बता दूंगा। जैसे अगर आप अपने computer में ना किसी भी प्रकार की कोई मूवी वगैरह डाउनलोड करोगे, लाइक कोई मूवी हो गया, कोई गाना हो गया, कोई डॉक्यूमेंट, कुछ भी हो भाई, आपकी जो मेमोरी है, मतलब जो भी आपने कुछ भी डाउनलोड किया है वो आपने computer में डाउनलोड किया है, वो कहाँ पर शो होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो जो कुछ भी आप computer में डाउनलोड करोगे इस वाले mobile computer में, वो सारी चीज़ें आपकी फाइल में देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो वहाँ से आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है। तो अभी हम बात कर लेते हैं इसमें इंटरनेट वगैरह कैसे चलाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप ब्राउजर पर क्लिक करोगे, जैसा कि मैंने अभी आपको क्लिक करके दिखाया, आपने देखा होगा, ठीक है। तो जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो ब्राउजर है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर टैप करना और जो भी भाई आपको देखना, लाइक कोई मूवी देखना है, अगर डाउनलोड भी करना है तो वो भी मैं आपको आगे बताने। तो इसमें आप आसानी से इंटरनेट चला सकते हो, ब्राउजर में आप कुछ भी देख सकते हो, जो कुछ आपको देखना सर्च कीजिए भाई, देख लीजिए। लेकिन अभी हम बात कर लेते हैं कुछ और चीज़ों के बारे में। जैसे अगर आपके पास नेट नहीं है तो हॉटस्पॉट कनेक्शन कहाँ पर होगा, यहाँ पे हमारा स्टोर वगैरह शो हो जाएगा, आपको ब्राउजर भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो बैटरी mobile परसेंटेज है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो वॉल्यूम वगैरह शो हो जाएगा।
उसके बाद आप साइड में देखोगे ना तो यहाँ पर हॉटस्पॉट कनेक्ट करने के लिए भी आपको कुछ ना कुछ सेटिंग देखने को मिलेगी, तो आप आसानी से हॉटस्पॉट कनेक्ट कर पाओगे। उसी के जस्ट बगल में आपको यहाँ पर जो है थीम्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। जो भी नाइट वाला सेलेक्ट करना है, जो भी आपको सेलेक्ट करना है वो कलर आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो आसानी से। जैसे ब्लूटूथ देखने को मिल जाएगी, अगर आपको ब्लूटूथ को कनेक्ट करना है तो आप आसानी से ब्लूटूथ को भी कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कुछ सेटिंग। जैसे आप मेनू पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको कैलकुलेटर देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आप जोड़ना घटाना प्लस प्लस जो भी करना है वो आप कर सकते हो। चलिए हम इसको हटाएंगे क्योंकि हम यहाँ पर मेन मेन बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप लोग जो है आसानी से सीख जाओगे भाई। आप जब अपने mobile को computer में कन्वर्ट कर लोगे तो आसानी से computer चलाना सीख जाओगे, अगर आपको computer चलाना नहीं आता तो, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर फिर से क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको कई सारी एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। इवन आपकी एंड्रॉयड जो एप्लीकेशन है वो सारी एप्लीकेशन आपको यहाँ पर मल्टीपल देखने को मिल जाएंगी। जैसे मैंने यहाँ पर सॉन्ग प्ले करना है तो अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई गाना है आपके एंड्रॉयड में जो कि आपने डाउनलोड करके रखा वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इस गाने की मैंने जो है आवाज़ म्यूट कर दी है क्योंकि कॉपीराइट का चक्कर हो सकता है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपके सारे फंक्शन ओपन हो फंक्शन ओपन होने के बाद दोस्तों अगर आपके जो एंड्रॉयड का डाटा लाइक कोई गाना वगैरह या फिर कोई वीडियो वगैरह वो यहाँ पर शो नहीं कर रही तो आपको सिंपल से क्या करना, वहाँ पर एक प्लस का आइकन देखने को मिलेगा, वहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है आपकी फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगी, वहाँ से आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपके एंड्रॉयड के कई सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके बारे में मैंने बता दिया, ये हमारा ब्राउजर होता है जहाँ पर हम इंटरनेट वगैरह चलाते हैं। लेकिन यार अभी मैं आपको बताने वाला हूँ एक बेस्ट तरीका जहाँ पर आपकी जो गैलरी की फ़ोटो वगैरह होती है वो सारी फोटो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, वीडियो भी देखने को मिल जाएंगे, सारा डाटा देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से हम आएंगे बैक और यहाँ पे देखो नोटपैड देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे में आपको गैलरी देखने को मिलेगी, इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे प्लस का आइकन देखने को मिलेगा, जहाँ से आप अपनी गैलरी की फोटो यहाँ पर ऐड कर सकते हो। ऐड नहीं करना तो कैमरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपका जो कैमरा है ओपन हो जाएगा, यहाँ से आप फोटो क्लिक करके यहाँ पर ऐड कर सकते हो। उसके बाद हम बंद चालू करने का प्रोसेस बता देते हैं। तो यहाँ पर आप अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर सेट डाउन करने या फिर री स्टार्ट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेकिन अभी हम भाई बात कर लेते हैं कि कैसे हमें अपने mobile को computer में कन्वर्ट करना है, तब जाके ही तो भाई हम ये सारी चीज़ें कर पाएंगे। और यहाँ पर देख सकते हो आपको थीम्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे, जो भी थीम आपको यहाँ पर सेट करना है वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हो। जैसे मुझे भाई किसी भी प्रकार का कोई थीम चेंज करना है, कोई विंडोज़ का जो है यहाँ पर थीम को लगाना है तो यहाँ से आप आसानी से लगा सकते हो। अभी हम बात कर लेते हैं कि कैसे आपको अपने mobile को computer में कन्वर्ट करना। उसके बाद हम बात करेंगे कि कैसे आपको इसको सेटअप वगैरह करना पड़ेगा। भाई इसमें आपको एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, तब जाके ही आप अपने mobile को computer में कन्वर्ट कर पाओगे। और उसके बाद हम सॉफ्टवेयर वगैरह डाउनलोड करने के प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना अपनी mobile की सेटिंग में, हर एक सेटिंग mobile में होती है, ठीक है, उसमें जाना है। और जो मैं आपको बताऊँ वहाँ पर करना, आपको यहाँ पर ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखो ऑल ऐप्स वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर ये ऑप्शन देखने को नहीं मिला तो मैं आपको सीधा सीधा बता दूँ भाई, आपकी जो एप्लीकेशन है, जितनी भी mobile में आपकी एप्लीकेशन है वो सारी एप्लीकेशन आपको यहाँ पर शो हो जाएँगे। देख सकते हो ये सारी एप्लीकेशन यहाँ पर हमारी शो हो गई है, वहीं पर आपको जाना है, ठीक है। तो सिंपल सा एक ही मतलब है कि जितनी भी एप्लीकेशन है आपके मोबाइल के अंदर वो सेटिंग यहाँ पर ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इसको इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। आपको डेवलपमेंट यहाँ पर करना क्या है वो आप यहाँ पर देख लीजिए। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा गूगल प्ले सर्विस, ये हर एक मोबाइल में होता है, मेरा मोबाइल अलग से नहीं है, ठीक है। आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर भी गूगल प्ले सर्विस देखने को मिल जाएगा। गूगल प्ले स्टोर की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, आपको गूगल प्ले सर्विस को यहाँ पर ओपन कर लेना। अगेन ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज वाला देखने को मिल जाएगा ऑप्शन, देख सकते हो चार नंबर पे हो सकता है आपको आगे पीछे देखने को मिलेगा। तो सिंपल से आपको वहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखो क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर डाटा, उस पर आपको टैप करना है और क्लियर ऑल डाटा वाला एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपल से आपको उस पर क्लिक करना है और इसको यहाँ से डिलीट कर देना। डिलीट करने के बाद आपको इसको भी डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद अभी हम क्या करेंगे, यहाँ से आ जाएंगे बैक। चलिए हम यहाँ से बैक आ जाते हैं और बैक आने के बाद अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। आपको यहाँ पर एक छोटी सी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा डेफिनेटली, जिसके थ्रू आप अपने mobile को computer में स्विच कर पाओगे। तो आइए सबसे पहले हमें क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है और जो मैं यहाँ पर सर्च करके दिखाऊं वही आपको सर्च करना है। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है विंडोज़ टेन। जैसे ही आपका सर्च कर लोगे विंडो टेन, उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट वाली जो एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगी विंडो टेन सिमुलेटर, इसको आपको क्या करना है डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद इसको आपको ओपन करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर ओपन करोगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इंस्टॉल वाले ऑप्शन, इंस्टॉल now वाले ऑप्शन पर टैप करना है। आपकी जो computer यहाँ पर इंस्टॉल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी, आपकी जो विंडो है यहाँ पर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद आप, आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करने के बाद ही आप अपनी mobile computer की मेन सेटिंग कर पाओगे, तब जाके सारी चीज़ों को मैनिपुलेट कर पाओगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर थोड़ा सा इंतजार करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा, वो will use this computer. तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको एक अपना नाम डाल दीजिए, कुछ भी डाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे हम चलिए डाल लेते हैं, चलिए लाइक मैं अपना ही नाम डाल लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर कुछ भी नाम डाल लिया और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पर आपसे पासवर्ड डालने को बोला जाएगा। यहाँ पे आपको पासवर्ड नहीं डालना है, आपको यहाँ पर जंप वाले एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर टैप कर देना है। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पर टैप करोगे इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको इसकी परमिशनों को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी भाई। तो यहाँ पे एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पर आपको सिंपल से क्या करना है, टैप कर देना। चलिए हम यहाँ पर टैप कर दिया है। थोड़ी सी यहाँ पर ऐड वगैरह आ सकती है, उसको आप यहाँ पर जो है इग्नोर कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपका जो computer है वो स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ कुछ सेटिंग्स वगैरह करनी पड़ेगी, तब जाके आप अपना एंड्रॉयड का सारा डाटा जो है उसके अंदर रिस्टोर कर पाओगे आसानी से। अगर आपको किसी भी प्रकार की भाई कोई भी प्रॉब्लम आ रही तो हमें कमेंट कर दीजिए, मैं आपका ज़रूर से रिप्लाई करूंगा। उसके बाद आपको इसको ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है, वो लॉक था उसको ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है।
स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से आप एक थीम को सेलेक्ट कर लीजिए, फॉरवर्ड वाले ऑप्शन पर टैप कर दीजिए। यहाँ पे देख सकते हो आपका माउस देखने को मिल जाएगा, डन कर दीजिए। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब देख सकते हो आपका जो मोबाइल है बिल्कुल computer में स्विच हो चुका है। तो पूरा मोबाइल हमने computer में बदल दिया भाई, आपका दोस्त जो है बिल्कुल चौंक जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको M S Word M S Excel के बारे में बता दूँ तो यहाँ पे आपको स्टोर देखने को मिलेगा, जहाँ पर आप टैप करोगे तो वहाँ पर आप सर्च कर लीजिए एम एस वर्ड एक्सेल जो भी यहाँ पर चलाना है, तो आप आसानी से डाउनलोड कर पाओगे। भाई इतने तो आप समझदार हो, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो रही थी इसलिए अगर आप लोगों को ये काम भी नहीं करते बन रहा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं आपको बता दूंगा कि कैसे M S Word M S Excel ये सॉफ्टवेयर वगैरह कैसे आपको यहाँ पर ऐड करना है, कमेंट कर दीजिए, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। लेकिन आप लोग कर पाओगे तो आसानी से कर लेना, प्ले सॉरी स्टोर पर आप।